नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो पूरी ज़रूर देखना क्योंकि बहुत कुछ इसमें सीखने के लिए आपको मिलने वाला है। आपके सामने जो इमेज में दो शख्सियत दिख रही हैं, ये हैं नितिन एंड Nikhil, जो कि दो भाई हैं और इनकी कंपनी ने डिसाइड किया कि एज ए डायरेक्टर इनको 100-100 करोड़ रुपए की साल की salary मिलेगी। जी हाँ, 100 करोड़ रुपए की, जो कि देश की सबसे जानी मानी कंपनीज टीसीएस और इन्फोसिस भी अपने सीईओ को नहीं दे पा रही हैं। टीसीएस के सीईओ राजेश गोपीनाथन को 2020-21 के अंदर साढ़े बीस करोड़ रुपए के आसपास की salary और इन्फोसिस के सीईओ को लगभग 49 करोड़ रुपीस की salary मिली। लेकिन Nikhil एंड Nithin Kamath को अपनी कंपनी से 100-100 करोड़ रुपए की salary एज डायरेक्टर मिलने वाली है। एक्चुअली मैं आपको बताना चाहूँगा पूरा का पूरा माजरा क्या है। एक हमारी देश की नंबर वन ब्रोकिंग कंपनी है Zerodha Breaking लिमिटेड, जो कि 2010 के अंदर एस्टेब्लिश हुई थी। ये ज़ीरोधा नाम जो है वो संस्कृत से आया, जीरो एंड रोधा, जिसका मतलब है बैरियर फ्री। इन दो भाइयों ने मिलकर 2010 के अंदर इस कंपनी को सेटअप किया और आज ये देश की number one stock broking company जो है बन चुकी है। एक्चुअली में जब आप किसी भी शेयर मार्केट से शेयर खरीदते हैं तो आपको ब्रोकरेज देनी पड़ती है, लेकिन अगर आप ज़ीरोधा के थ्रू शेयर्स परचेज करते हैं तो आपको कोई ब्रोकरेज देनी नहीं पड़ती। बहुत ही लिमिटेड अमाउंट के चार्जेस हैं, सिर्फ साल के तीन सौ रुपये अकाउंट मेंटेनेंस चार्जेस लगते हैं और बाकी जो ट्रांजेक्शन फीस है वो भी एकदम नाम मात्र की ऑलमोस्ट जीरो है। 2010 से करते करते 2021 तक ये माहौल हो गया कि आज के टाइम पे स्टॉक एक्सचेंज के अंदर जो टोटल ट्रांजैक्शंस होती हैं उसकी 2% ट्रांजैक्शन इकलौता Zerodha Breaking लिमिटेड से ही होती है। सेकंड चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, इस कंपनी ने आज तक एक रुपए का भी फंड किसी कंपनी से नहीं उठाया। जैसे आप सुनते हैं बाईजूस ने उठाया, पेटीएम ने फंड्स रेज किए, जोमैटो ने किए, तो इस कंपनी ने आज तक एक रुपए का भी फंड रेज नहीं किया है और आज इसकी Valuation तीन बिलियन डॉलर की हो चुकी है और लग 2020-21 के अंदर इस कंपनी ने एक हजार करोड़ रुपए का जो है मुनाफा कमाया था। कंपनी का सिर्फ सोल फोकस एक है, lower margin higher volume, lower margin higher volume. जितना मार्जिन हो सके कम रखो, लेकिन वॉल्यूम इतना ज्यादा रखो कि सारी चीजें कंपनसेट हो जाए। अब आजकल Zerodha Breaking लिमिटेड जो है वो सुर्खियों में बहुत ज्यादा है। सुर्खियों में इस वजह से है कि इन दो directors जो कि कंपनी के फाउंडर्स भी हैं, इनको 100-100 करोड़ रुपए की salary जो है वो दी जाएगी। मैं आपको बताना चाहूंगा Zerodha Breaking लिमिटेड एक प्राइवेट कंपनी है और ये लिस्टेड नहीं है, इसके शेयर्स मार्केट में नहीं मिलते। अब इस पे इतना बवाल क्यों हो रहा है कि 100-100 करोड़ रुपए की salary, मतलब बहुत नेगेटिव पब्लिसिटी जो है इस चीज को लेके क्रिएट कर दी गई है। देखिए मैं आपको बताना चाहूंगा, हमारे हिंदुस्तान का जो टैक्स सिस्टम है वो कहीं ना कहीं हायर इनकम्स को प्रमोट नहीं करता। इसको समझने के लिए बड़े सरल अक्षरों का मैं इस्तेमाल करता हूं, ध्यान से समझिएगा। हिंदुस्तान के अंदर जो कंपनी है अगर वो मुनाफा कमाती है तो उसे 25% टैक्स देना पड़ता है, जिसको कॉर्पोरेट टैक्स कहा जाता है। तो Zerodha Breaking लिमिटेड जो भी कमाती है, जैसे उसने 1000 करोड़ रुपए कमाए तो उसे 250 करोड़ रुपए गवर्नमेंट को देने पड़ेंगे एज कॉर्पोरेट टैक्स। तो इसीलिए लिखा गया है corporate tax are subject to 25%।
अब इसके बाद क्या होता है कि जो भी मुनाफा कमाया, जैसे हजार करोड़ रुपए कमाए तो हजार करोड़ में से ढाई सौ करोड़ रुपए तो क्या चला गया सरकार को टैक्स। अब जो साढ़े सात सौ करोड़ बचता है वो किसका हुआ, शेयर होल्डर्स का होना चाहिए, उस पर तो कोई टैक्स नहीं लगना चाहिए। लेकिन हिंदुस्तान में जब वो साढ़े सात सौ करोड़ रुपए जो शेयर होल्डर्स को ट्रांसफर किए जाएंगे तो जो शेयर होल्डर्स हैं उनसे टैक्स मांगा जाता है, डिविडेंड टैक्स बोल के, और वो 36% के हिसाब से लगता है। मतलब आप एक चीज सोचिए कि अगर Zerodha Breaking लिमिटेड 1000 करोड़ पे कमा रही है तो 250 करोड़ पहले देगी सरकार को, साढ़े सात सौ करोड़ बचते हैं वो शेयर होल्डर्स के हैं। शेयर होल्डर को साढ़े सात सौ करोड़ गए तो शेयर होल्डर साढ़े सात सौ करोड़ में से 36% टैक्स देंगे। और शेयर होल्डर्स कौन है, ये दो भाई हैं, मेजॉरिटी शेयर होल्डर्स हैं। अब यहां पर इस तरीके से अगर देखा जाए तो उस हजार करोड़ रुपए पे लगभग 25 और 36 अगर टोटल कर दे तो टोटल बावन प्रतिशत का जो है टैक्स लग जाता है। मतलब 1000 करोड़ रुपए से 520 करोड़ रुपए तो सरकार के खाते में चले गए, तो बचेगा क्या? तो अब यहां पर इसीलिए जो ये पूरी की पूरी इन्होंने प्लानिंग करी, क्या देखिए, अगर आप ऑर्गेनाइजेशन से सैलरी लेते हैं तो सैलरी पे जो टैक्स बनता है वो बनता है 42.7%, क्योंकि ये सैलरी बहुत हायर अमाउंट की है तो सारी चीज़ों को सेस वगैरह को एडजस्ट करके नेट आपको अमाउंट बता रहा हूँ, ये बनता है लगभग साढ़े बयालीस परसेंट। तो उन्होंने यही टैक्स प्लानिंग करी है। टैक्स प्लानिंग क्या करी है कि कंपनी प्रॉफिट कमाए और प्रॉफिट कमा करके फिर डिविडेंड दे, तो उस पर आता है बावन परसेंट का टैक्स। तो उन्होंने क्या किया, एक बोर्ड मीटिंग में रेजोल्यूशन पास किया कि दोनों फाउंडर मेंबर्स को जो है सौ सौ करोड़ रुपए की सैलरी दी जानी चाहिए। अब इससे ये होगा कि इनका जो टैक्स है लगभग दस परसेंट बच जाता है, क्योंकि अब एज ए सैलरी अगर इसको वो लेते हैं तो साढ़े बयालीस परसेंट जो है लगभग इनका टैक्स जाएगा। एक तरीका इनके पास दूसरा भी था जो कि मोस्टली कंपनीज यूज करती हैं, कैपिटल गेन्स का। कैपिटल गेन्स क्या होता है मैं आपको सरल अक्षरों में बताना चाहूंगा कि इन दोनों फाउंडर मेंबर्स के पास कंपनी के अच्छे खासे शेयर हैं, तो वो क्या कर सकते थे, अपने कुछ शेयर्स इन्वेस्टर्स को बेच सकते थे। फॉरेन इन्वेस्टर्स ऐसी कंपनियों में तो बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेते हैं, इंडियन इन्वेस्टर्स भी लेते हैं, पर और अगर ये अपने कुछ शेयर्स इन बेच देते और उस पर इनको मुनाफा होता तो उस पर टैक्स लगता मात्र साढ़े अट्ठाईस परसेंट। तो अब देखो कंपनी कमा रही है और कमा के बांटती है तो टैक्स आ गया बावन परसेंट, सैलरी की तरह forty two point five percent. Capital gain, capital gain क्या कि आपके पास कंपनी के अंदर जो हिस्सेदारी है, शेयर्स हैं, उसको आप बेच दीजिए और आप उस हिस्सेदारी को बेचते हैं, उस पर आपको मुनाफा होता है तो कितना होगा, साढ़े अट्ठाईस परसेंट। तो सर इन्होंने ये वाला क्यों नहीं लिया कि भैया हिस्सेदारी बेच देते, थोड़ी सी अच्छा खासा पैसा आ जाता, टैक्स बचता, साढ़े अट्ठाईस परसेंट होता। नहीं, इन्होंने ऐसा इसलिए नहीं किया क्योंकि ये अपनी कंपनी के अंदर बिल्कुल भी हिस्सेदारी नहीं बेचना चाहते, ये किसी और को कंट्रोल नहीं देना चाहते, ये सारा का सारा कंट्रोल अपने पास रखना चाहते हैं, इसलिए हिस्सेदारी बेचने में इंटरेस्टेड नहीं थे। इसलिए इनके पास ऑप्शन था कि ये सैलरी लें और सेवन परसेंट से जो है उस पर टैक्स पे करें। आज से लगभग 20 साल पहले, दो दशक पहले विजय केलकर टास्क फोर्स बनी थी, जिसने ये कहा था कि जो देश के अंदर डिविडेंड और कैपिटल गेन है दोनों पे समान रेट से जो है टैक्स लगना चाहिए। अगर आप देखें कंपनी कमा करके अगर बांटती है, कंपनी कमा के जब बांटती है उसको हम डिविडेंड बोल देते हैं, तो उस पर टैक्स आप लगा रहे हो बावन परसेंट, और अगर हिस्सेदारी बेची जाती है उस पर मुनाफा होता है तो टैक्स लगता है साढ़े अट्ठाईस परसेंट। इसलिए देश के आप बड़े बड़े कॉर्पोरेट्स देखेंगे वो क्या करते हैं कि अपनी हिस्सेदारी बेचते हैं और अपना जो उन्हें फंड चाहिए होता है पर्सनल पर्पस के लिए वो रेस करते हैं और उस पर उनका टैक्स भी कम बनता है साढ़े अट्ठाईस परसेंट। और ये आज से लगभग बीस साल पहले विजय केलकर फोर्स बोल चुकी है कि डिविडेंड और कैपिटल गेन्स पे जो टैक्स है वो एक समान लगाओ, अदरवाइज लोग क्या करते हैं वो कैपिटल गेन्स की तरह अपना मुनाफा दिखाते हैं और अपना टैक्स को बचाने की कोशिश करते हैं। विजय केलकर टास्क फोर्स का कहना था कि इंसान पे टोटल रिटर्न क्या हो रहा है ये बेसिस होना चाहिए, ना कि ये बेसिस होना चाहिए कि वो इनकम किस तरीके से आ रही है। अब देखो इनकम लाने के तीन तरीके हो गए, डिविडेंड फॉर्म में, सैलरी फॉर्म में, कैपिटल गेन फॉर्म में, और जहां टैक्स बच रहा है वो हम रास्ता चूज करेंगे। बहुत सारी ऐसी इंडियन फर्म्स हैं जो सैलरी इनकम को एज कैपिटल गेन जो है वो ट्रांसफर करती हैं और टैक्स बचाती है। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दी अभी रिसेंटली आप फंडिंग्स देखिए कितनी बड़ी, बायजू, जोमैटो, तो ये लोग क्या करते हैं कैपिटल गेन इसीलिए तो फंड रेज करते हैं कि जितना पैसा चाहिए उतना शेयर बेच दिया और उसके ऊपर अपना टैक्स बचा लिया। तो बेसिकली कुछ भी यहाँ पर Zerodha प्रोमोटर्स ने गलत नहीं किया अगर वो सौ सौ करोड़ रुपए की सैलरी ले भी रहे हैं, और ये एक बहुत सही टैक्स प्लानिंग है, इससे उनका कुछ पैसा बचता है। खामा खा नेगेटिव पब्लिसिटी जो है इनको झेलनी पड़ रही है कि सौ सौ करोड़ रुपए की सैलरी इन्फोसिस टीसीएस के सीईओ से ज़्यादा, ये बहुत गलत है। और इतना ज़बरदस्त अगर तीन बिलियन Valuation की कंपनी खड़ी कर देते हैं, डेट फ्री कंपनी खड़ी कर देते हैं, और आज अनलिस्टेड कंपनी वो खड़ी कर देते हैं और स्टॉक एक्सचेंज का दो परसेंट वॉल्यूम अपने प्लेटफॉर्म से ट्रेड करवाते हैं, तो we must learn something instead कि इन्हें ट्विटर पे ट्रेंड करवाया जाए और नेगेटिव पब्लिसिटी इनको दी जाए। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताइएगा। जय श्री श्याम।